हेलो फ्रेंट्स है हम इस प्रड्लम को solve करते हैं question क्या कहते है कि expression दिया हुआ 2 under root 54 minus 6 under root 2 by 3 minus under root 96 is equal to और 4 option है बताना है कि कौन सा option सही है तो जो expression दिया है वो हम यहां पे लिख लेते हैं 2 under root 54 minus 6 under root 2 by 3 minus under root 96 जैसे हम देख पा रहे हैंगे जो under root में जो value है वो कोई profit square नहीं है तो हम उसको सबसके पहले क्या करते हैं factors में break कर लेते हैं तो next step हो का यह हम क्या करेंगे 54 को हम ऐसे लिखेंगे ताकि उसके factors में break करेंगे हम तो वो हो जाएगा 9 into 6 9 एक profit square है इसलिए हमने इस तरीके से break किया 6 को अंतर लिखाते हैं तो 6 into 6 हो जाएगा into 2 by 3 हो जाएगा इसी तरीके से 96 को लिखेंगे तो क्या होगा 16 into 6 16 profit square है ठीक है तो जो यहां पर आप देख वाएगे कि 3 से 1 6 कटेगा तो 2 times जाएगा तो 2 into 2 4 आजाएगा 4 भी perfect square है इसको भी हम बाहर ले सकते हैं तो जो value perfect square है हमको हम बाहर ले लेते हैं तो यहां पर क्या होगा 2 तो पहले से था 3 आजाएगा क्यों क्योंकि 9 9, 9 की वीज़े से 3 आए गए है 6 हो जाएगा minus यहां पर 2 बाहर आजाएगा under root क्या बचेगा 6 बचेगा minus यहां पर क्या हो जाएगा under root क्योंकि 6 बचेगा अब हम दीक पा रहे हैं यहां पर क्या है under root 6 minus 2 under root 6 minus 4 under root 6 और हमें से clearly दिखाई दे रहा है कि यह सारे terms आपस में cancel out हो जाते हैं और जो हमें resultant मिलता है वो के मिलता है तो option 1, 0 सही